cooking and time select करने के लिए सबसे पहले clock set करें अब दूसरी बार clock का button दबाएं minutes set करें तीसरी बार confirm करने के लिए clock का button दबाएं clock time set होने के बार cooking and time button प्रेस करें आवर्स अगर चाहिए तो आवर्स अदर्वाइस मिनेट्स के लिए दूसरी बार कुकिंग एंड टाइमर बटन दबाएं मिनेट्स शेट करें डिले के लिए जितना भी टाइम आपको चाहिए और तीसरी बार cooking and timer का बटन दबा के confirm कर दें time अब function पर जाईए cooking time set कर दीजिए और start बटन press कर दीजिए अभी ये light blink हो रही है जैसे ही हमारा जो cooking and timing हमें शेट किया है डिले के लिए वह complete होने पर automatic और one start हो जाएगा अब अब अब